हाई फ्रेंट आज हम नों कढ़ाई में पिज्जा बनाने वाले हैं आई ये देखते हैं कैसे बनता है आज हम पिज्जा बनाने वाले हैं उसका डो तैयार करेंगे पहले आज चमस मैदा लेंगे लेकिन सोडा है एक चमस चीनु परसा नमग हलका से देशी घी है थोड़ा सा इसमें डालेंगे हम अभी मिला लेंगे पहले जो में डाले थे उसको निला लें अच्छे से पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा डाल के सानेंगे इसका हमनुका डो तैयार करना है अब इसको हमनुका डो तैयार हो गया है अब इसको हम कम से कम 20 मिनट के लिए रख दिंगे धब के अधिवीज मिनट के लिए वहं करहाई गरं हो गया है देखिए अब इस में से अब हम लोगह इसका बनाएंगे दाल दिए है यह दो और हमारा नमक यूज जो गया है तो इसी में हम दोबारा फिर हम पिज्जा बनाने वाले हैं थीर तो देखिए अब लगा दिये है एका ना हुआ हो गया आलोई कि गास का हम देलां से भेह लोगे को भेहर को पिछान हना हम इसको यहिंए थे prefer can चम्मस्त ऐसे चारोतरब कर दिये हैं कि पिज़ा फुले न लगा दिये हैं इसको अमनों दस मिनट तब ढख देंगे ध़कने के बाद में बानों का पिज़ा एकसाइट का हो गया है और इसको पलट के इसमें लगाएंगे देखे इसमें हमनों पिज़ा सॉस लगा दे रहे है है ऐसे पिज़ा सॉस देखें इसमें हम लोग पिज़ा सॉस लगा दिये हैं यह वाला थोड़ा इसमें गाजर डाल दे रहा है यह गाजर रखे थे अब चीज रख रहे हैं इसमें देखें ठॉड़ा थोड़ा थोड़ा आँज है और यह सीमला मर्चा है यह पूंचे ज़ीं कर देखें थोड़ा थोड़ लगा देड़ा है ग्रींस सीमला मेर चाहिए तो मुझे गाजर पतलवला लगाये थे अब मुझे इस टाइप में लगा दे रहे हैं देखे इस टाइप में काते हैं तुमाटो तुमाटो ने हम चीज आओ डाल दे रहे हैं अर इसको में कढ़ाई में रखेंगे अब करहाई में रखने वाले हैं अब इसने अमनों कढ़ाई में रखेंगे इसको 15 मिनाट तक ना खोलें धब के अच्छे से इसको में रहेगा दस मिनट तब फिर पास मिनट स्लोट फ्लेम कर देज़ेगा इसको हम धब रहे हैं इसको पीजा खोल की इधम रेडी हो गया है अब इसको अम बाहर लिका लेंगे इसमें से इसमें देखिए वाओ किता टेश्टी बना है इसको हमें काट रहे हैं चक्कु से कि देखिए पीता इनने और टेश्टी पीजा बना है में का खाईए लाइक करिए सेव करिए और बताइए कैसा पीजा बना है वासा हलका सकाला नमग दाले हैं अब अब